जैसे जैसे समय आगे बढ़ रहा है वैसे वैसे चीन से कंपनियाँ बाहर निकल रही हैं। तो वहीं यूपी में विदेशी कंपनियों का मैन्युफैक्चरिंग में निवेश बढ़ रहा है। अब ऐसा लगता है कि चीन को हुए नुकसान का फ़ायदा उत्तर प्रदेश को ही हुआ है और वह चीन को मैन्युफैक्चरिंग हब बनने के लिए एक चुनौती दे रहा है। कोरोना ने वैश्विक अर्थव्यवस्था पर ऐसा असर डाला है कि ये किसी स्थान या देश के लिए वरदान साबित हुआ है तो किसी देश के लिए बड़ा नुकसान। अर्थव्यवस्था की दृष्टि से जिन देशों का सबसे अधिक नुकसान हुआ है, उन देशों में चीन का नाम सबसे पहले स्थान पर है। वहीं अगर फ़ायदे की बात करें तो वियतनाम और भारत जैसे देश जहाँ चीन से बाहर जाने वाली कंपनियों ने भारी निवेश किया है। भारत में भी उत्तर प्रदेश ने जिस स्तर से इन सभी कंपनियों को आकर्षित किया, उससे लगता है कि यूपी अब मैन्युफैक्चरिंग हब बनने की दिशा में चीन को चुनौती देते हुए उससे भी आगे निकल जाएगा। उत्तर प्रदेश सरकार ने शनिवार को कहा कि उसने बीस हज़ार करोड़ रुपए के निवेश को आकर्षित करने और केवल तीन वर्षों में सूचना प्रौद्योगिकी क्षेत्र में केवल तीन लाख नौकरियाँ प्रदान करने के लिए पाँच साल के लक्ष्य को तीन ही वर्षों में प्राप्त कर लिया है। यूपी के उप मुख्यमंत्री दिनेश शर्मा, जिन्होंने आईटी पोर्टफोलियो भी अपने पास रखा है, उन्होंने कहा कि चीन, ताइवान और कोरिया की कई प्रतिष्ठित कंपनियाँ ग्रेटर नोएडा में 100 एकड़ भूमि में विकसित की जा रही हैं। राज्य के इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर में अपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स स्थापित करने की इच्छुक है। उन्होंने भविष्य के प्लान के बारे में बताते हुए कहा, यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2017 के कार्यान्वयन के बाद अब 2022 तक पाँच वर्षों में आईटी के क्षेत्र में बीस हज़ार करोड़ रुपए के निवेश और तीन लाख रोज़गार सृजित करने का लक्ष्य है। सरकार ने अब चालीस हज़ार करोड़ रुपए के निवेश को उत्तर प्रदेश में लाने और नए यूपी इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग पॉलिसी 2020 के अनुसार चार लाख नौकरियाँ पैदा करने का एक महत्वाकांक्षी लक्ष्य रखा है। उन्होंने कहा कि 2020 नीति के तहत राज्य में ईएसडीएम यानी electronics system design and manufacturing उद्योग को बढ़ावा देने के लिए तीन सेंटर ऑफ़ एक्सीलेंस प्रस्तावित किए गए हैं, जिसमें से लियोन सेल मैन्युफैक्चरिंग की फैसिलिटी के लिए सैद्धांतिक मंजूरी दी गई है। आईटी उद्योग को बढ़ावा देने के लिए software technology park of India द्वारा राज्य के सभी 18 मंडलों में लगभग 200 करोड़ रुपए के निवेश के साथ आईटी पार्क विकसित किए जा रहे हैं। मेरठ, आगरा, गोरखपुर और वाराणसी में इन आईटी पार्कों में परिचालन आगामी वर्ष की पहली छमाही में शुरू होने की उम्मीद है। वहीं एक रिपोर्ट के अनुसार दक्षिण कोरियाई उपभोक्ता इलेक्ट्रॉनिक्स प्रमुख सैमसंग नोएडा में एक स्मार्टफ़ोन डिस्प्ले विनिर्माण सुविधा में लगभग 5000 करोड़ रुपए का निवेश करेगा। यूपी के औद्योगिक विकास मंत्री सतीश महाना ने दावा किया कि ये संयंत्र चीन में कोविड 19 के फैलने के बाद भारत में स्थानांतरित होने वाली बड़ी परियोजनाओं में से एक था। कोरोना ही नहीं, बल्कि कोरोना के पहले ही यूपी सरकार ने विदेशी कंपनियों को मैन्युफैक्चरिंग के लिए आकर्षित करने के लिए योजना पर काम शुरू कर दिया था। आज तक की एक रिपोर्ट बताती है कि यूपी में पिछले तीन सालों में योगी सरकार ने एक सौ छियासी सुधार लागू किए। इसका नतीजा ये हुआ कि यूपी में एक सौ छप्पन देशी विदेशी कंपनियों ने अड़तालीस करोड़ रुपए का निवेश कर उत्पादन शुरू कर दिया है। वहीं एक सौ चौहत्तर अन्य ऐसी कंपनियाँ हैं जिन्होंने यूपी में करीब तिरपन हजार नौ सौ पचपन करोड़ के निवेश की तैयारियाँ शुरू कर दी हैं और चार सौ उनतीस कंपनियों की सारी प्रक्रियाएँ पूरी हो गई हैं और निवेशक प्रोजेक्ट शुरू करने वाले हैं। कोरोना के कारण चीन को डंप करने वाली कंपनियों को उत्तर प्रदेश में निवेश के लिए वह सभी सुविधाएँ मिल रही हैं जो उन्हें आवश्यक हैं, जिससे वे अधिक से अधिक निवेश के लिए आकर्षित हो रही हैं। यानी आने वाले समय में चीन को पीछे छोड़ उत्तर प्रदेश विश्व की फैक्ट्री बनने की दिशा में अग्रसर है।